नमस्कार साथियों मैं दिपंकर समध्दार Chartered Accountant आपका Business Growth Associate आज एक और निधी संबंदित काम करने के लिए सीक्रेट एक और बताने वाला हूँ आप एक चीज सोचिए कि कोई भी नॉर्मल व्यक्ति आज यह सपना देख सकता है कि वो निधी कंपनी खोलेगा वो गोल लोन देगा वो मौटगेज लोन देने वाला है कोई भी व्यक्ति को सपना दिखाने के लिए यह जो रूल्स है नि आपको होने नहीं दूँगा उसके लिए वीडियो को अंत तक देखिए कि मैं क्या आपको आइडिया देना चाहता हूँ सबसे पहला कि लोन का जो फॉर्म लेते हैं हम लोग वो लोन का फॉर्म जिसको फिलब करवाते हैं आपन लोन देते समय उसको बहुत अच्छे से डि आइडी लिखिएगा आपको लोन का फॉर्म फॉर्मेट मैं जरूर प्रोवाइड करूंगा जिसमें सारे क्लाउज जबर्दस्त तरीके से लिखे हुए होंगे तो यह लोन के लिए आपका मेल आइडी आपका नाम आपका मुबाइल नंबर यह कमेंट में आप जरूर डाल के लिए जब कोई पैसा देता रहता है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है लेकिन जब पैसा नहीं देता रहेगा उस समय हमारा यह जो loan form declaration form मीधी में बहुत सारे documents होते हैं मैं एक एक करके videos में बताने वाला हूं loan form basically क्यों होता है इसलिए कि हमारा जो applicant है उसकी पूरी जानकारी रहे उसके nominees कोन है उनकी जानकारी रहे उनके परिवार की पूरी जानकारी रहे income का जो source है वो कैसा है वो stable है की नहीं stable है और जिस वेक्ति ने उससे मुलाकात की वो भी उसमें अपना data लिख सकता है कि भई मैंने इसे मिला और loan form में ही लिख रहा है कि भई मुझे लगा कि इनका income stable है और जो जो documents उस वेक्ति ने आपको दिये हैं उसका information रहता है इसके अलावा जो property या gold वो offer कर रहा है उसका type हमारे पास में information में form में आ जाता है कि भई वो क्या offer कर रहा है loan जो चाहिए वो gold के against में offer कर रहा है या फिर कोई mortgageable property दे रहा है जिसको हम लोग mortgage पर रख ले रहे हैं तो loan form में declaration भी होता है कि मैं स्वेच्छा से इस company में loan मांगने आया हूँ दूसरा कि मुझे किसी भी प्रकार का कोई loan लेने के लिए pressure नहीं था तीसरा मैंने स्वेच्छा से पहले यहां की membership ले ली है तथा membership संबंधी सारे formalities पूरा किया हुआ है चौता यहां पर के सारे rules और regulation मुझे English में या Hindi में जो भी उनका language होता होगा उसमें बताया गया है और अगर एक चीज़ ध्यान रखिएगा एक regional language का option रखिएगा अगर regional language कोई है जहां पर English इंदी कोई समझता नहीं है तो एक वेक्ति जो की translator हो वहां का respected बंदा हो उसको अपने साथ में रखिए वो जरूर translate करके सारे forms को बताये अनपढ़ है तो उनको बताये कि भाई ये लिखा हुआ है और अगर आपके लिए possible है तो voice recording जरूर करिएगा और नहीं कर पार है कोई बात नहीं लेकिन form के नीचे उनके अंगूठे या फिर sign और उसके साथ उस वेक्ति जिसने translate किया जिनको वो लोग जानते हैं उनका sign और detail form में करवा लिजेगा जब हम preliminary form वाला काम बहुत अच्छे से कर लेते हैं तब जाके हम लोग यह expect कर सकते हैं कि आगे के loan या किसी भी चीज में कोई problem नहीं आने वाली है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ग्रहक बहुत अच्छे होते हैं उनके जीवन में परेशानी और मजबूरियां काफी सारी होती है तो वहाँ पर कभी ऐसे कुछ आ जाती है कि अगर उनको एक भी loophole दिखा कि आपने paper ढंक से नहीं बनाया या फिर आपकी यह गलती है तो वो लोन को थोड़ा कटेल करने का कोशिश करते हैं सोचते हैं कि न दूँ देर से दूँ यह उनकी मजबूरी के कारण होता है लेकिन उसके करण company का तो नुकसान हो जाता है तो उस नुकसान से बचने के लिए बहुत सारे documents हैं जो आपको बनाने हैं मैं एक-एक करके वीड पूर्ण information समय पर देना ताकि आपके काम आए आप सबकर अपना दिपंकर समधार धन्यवार